कांचा इलैया जो, अ, बहुजन विचारवंत है, फिलोसोफर है, उनका कहना है कि, अ, काऊ नेशनलिज्म और बफेलो नेशनलिज्म में बोलते हैं कि काऊ को उन्होंने क्यों लिया है, क्योंकि उसका, उसका वर्ण, उसका कलर वो वाइट होता है और बफेलो का ब्लैक रहता है। तो ये जो रेसिज्म है इस भारत के अंदर, तो वो, वो उस, उसके वजह से वो, अ, ब्राह्मण लोग, ब्राह्मणवादी लोग गाय, गाय को अपना मानते हैं और बफेलो यानी कि भैंस जो है उसको अपना नहीं मानते। आपकी क्या राय है?
ए, नहीं, मेरी राय, मैं किसी सफ़ेद के खिलाफ किसी काले को खड़ा नहीं करना चाहता। जैसे कि अफगानिस्तान से लेके आप कहिए कि जैसे एक बलून रखा जाए और उसको फुलाया जाए, वो फूल के जैसा बन जाएगा, वो वैदिकों का एरिया है, वहाँ गायें ज़्यादा है। और भैंस वालों में और गाय वालों में बहुत सारी लड़ाइयाँ हुई है। वो लड़ाइयाँ हुई है भैंस और गाय के ऊपर नहीं है, घास किसको मिले ज़्यादा। लिमिटेड मैदान में गाय वालों को ज़्यादा घास चाहिए थी, तो घास के लिए लड़ाइयाँ हुई है। लेकिन हमें जानना चाहिए कि इसमें एक रेसिज्म भी है, लेकिन रेसिज्म ही नहीं है,
उत-, उतना ही नहीं है।
उतना ही नहीं, उससे ज़्यादा है। जैसे कि देखो, अ, गाय मानने वाले जो लोग हैं वो उत्तर प्रदेश में है, बिहार में है, उत्तराखंड में है, पंजाब में है, गुजरात में है, उसमें शूद्राति शूद्र भी है, वहाँ भैंसें कम है। हम्म? हाँ, काले और गोरे का सौंदर्य शास्त्र जो है, तो वैदिकों ने गोरे रंग के इर्द गिर्द सारे सौंदर्य शास्त्रों को रखा है। लेकिन अपना एक सौंदर्य शास्त्र है बहुजनों का, और उस सौंदर्य शास्त्र में काला रंग सबसे प्रोमिनेंट है। सिर्फ काला ही क्यों? यहाँ मूल निवासियों की जो संस्कृति सभ्यता है ना, तो हर गट गुट का एक एक रंग होता है। सभ्यता यही होती है कि जिसके पास अपना रंग हो, जिसके पास अपना संगीत हो, जिसके पास अपना, अ, वाद्य हो, हम्म, और एक डांस हो, हम्म, तो रूप, रूप रक, रस गंध से संस्कृति की पैदा होती है। तो इसमें अगर आप देखिए तो गडरियों के पास भी, मेंढिया पालने वालों के पास भी, भैंसे पालने, पालने वालों के पास भी, गधे पालने वालों के पास भी, या सुअर पालने वालों के पास भी अपना रंग है, वो सफेद नहीं है।
वो सफ़ेद नहीं है। जो कि कम बारिश के प्रदेश में जो काम करते हैं, रहते हैं, तो घास सूख के पीली हो जाती है, हा? और बारिश में पीले पीले रंग के सोनकी के फूल उग जाते हैं, उनका रंग पीला है, इसलिए उसको भंडारा यानी कि हल्दी की पाउडर का इस्तेमाल करते हैं। लाल माटी के एरिया में जो रहते हैं, जो नॉर्थ कर्नाटका है, पार्ट ऑफ गोवा है, कारवार है, वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ लाल रंग उनका सौंदर्य का रंग है, वहाँ से कुमकुम निकल आता है, सिंदूर निकल आता है। हम्म? कुछ लोग हैं नीले रंग को अपना सौंदर्य का रंग बताते हैं। उनके अपने गीत है, उनके अपने वाद्य है, अपने संगीत है। एक ही तबका यहाँ पे ऐसा है जिसका ना कोई वाद्य है, ना कोई रूप है, ना कोई रंग है, ना कोई संगीत है, उनको कहा जाता है वैदिक ब्राह्मण। वैदिक ब्राह्मण का इसमें से कुछ नहीं है। ना ही उन्होंने गायों को पाला है, ना ही उन्होंने भैंसों को पाला है। लेकिन जो भी जिसको पाले उससे उनका गुजर बसर चल जाता है। जैसे कि अश्वलायन सूत्रों में लिखा है कि अगर हम एक बकरी को मार देते हैं श्राद्ध के अवसर पर और ब्राह्मणों को उसको परोसते हैं तो पितर एक साल के लिए तृप्त हो जाते हैं। अगर भैंस को मार देते हैं तो ब्राह्मण दस साल के तृप्त होते हैं। और अगर गाय मार के ब्राह्मणों को खिलाते हैं तो अनंत काल तक हमारे पितर तृप्त हो जाते हैं। तो ये तो हमारा नहीं है ना, हम संस्कृत का अधिकार है हमें, तो उन्होंने लिखा है और वो तो सत्यवचनी है क्योंकि वो भगवान के बेटे हैं ना, तो सत्य ही होगा।
उन्होंने लिखा है।
इसका मतलब है वो भेड़ भी खाते थे, बकरियां भी खाते थे, घोड़े भी खाते थे, गायें भी खाते थे, भैंस भी खाते थे।
तो आज आज जो ये दिखा रहे हैं वो दिखावट है सिर्फ।
वो दिखावा है गायों के बारे में नहीं, उनके लिए कोई चीज। गायों के मारने के डर से लोगों के ऊपर अधिकार जमाना है, ये फैसिज्म का रूप है। मैं तो ये समझता हूं अगर 19 में अगर यही लोग सत्ता पे आ गए तो 24 में इलेक्शन ही नहीं होगा, क्योंकि फैसिज्म ही शुरू होगा। क्योंकि कोई भी फैसिस्ट, चाहे मुसोलिनी हो या हिटलर हो, वो मतपेटी से आता है,
लोकशाही, डेमोक्रेसी,
डेमोक्रेसी से आता है। वैसे मोदी भी मतपेटी से आया है। और वो लोगों के मन में डर पैदा करके, डर के साथ वो लोगों पे राज चलाना चाहता है। और उनको तो उन्होंने पूरी पुरानी घोषणा है उनकी, कृण्वंतो विश्वमार्यम, तो जग पे राज करना चाहते हैं। तो इनका जो हेडक्वार्टर है तो ऑस्ट्रेलिया में है, वो भारत में नहीं है। तो नीरव मोदी कहाँ जाता है? ऑस्ट्रेलिया में जाता है। अडानी अडानी कहाँ इन्वेस्ट करता है? ऑस्ट्रेलिया में इन्वेस्ट करता है। हम्म? चौकसी कहाँ पे जाता है? ऑस्ट्रेलिया में जाता है। सबसे ज़्यादा वैदिक कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया में है। तो ऑस्ट्रेलिया में सिडनी में जो ओलंपिक हुआ था ना, तो वहाँ को जो चित्ररथ निकाला था, पहले दिन जो निकलता है ना हम्म, उद्घाटन समारोह में, तो वो चित्ररथ था कमल का। आप निकाल के देखिए, इंटरनेट पे तो उपलब्ध है ना, देखिए क्यों कमल का निकाल लिया। किस ग्रंथ में लिखा है कि कमल हिंदुओं का चिन्ह है? कहीं नहीं लिखा है। तो ये फैसिज्म के तरफ हम बढ़ रहे हैं और इसको रोकना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फैसिज्म आता है तो हमें फिर शांति प्रस्थापित करने के लिए, फिर मूल निवासियों का राज्य निर्माण करने के लिए लाखों की करोड़ों की कुर्बानी देनी पड़ेगी। अगर नहीं करनी है तो जहां है वहां खड़े रहो, अपना हाथ ऊंचा करो और एक सवाल पूछो।
एक सवाल पूछा।
ये सवाल ही हमें मूल निवासियों के सभ्यता की ओर ले जाएगा और वो कहेगा नहीं, हम वो ही थे जिन्होंने ये दुनिया रची है, हम वही लोग हैं जिन्होंने मोहनजोदड़ो का, हड़प्पा का, लोथल का, धौलावीरा का निर्माण किया था। हम वही है कि जिनके ऑर्नामेंट्स, अ, इराक के लोग पहनते थे। हम वही लोग हैं जिनके जहाज पूरे दुनिया के पीठ पर चलते थे। हम वही लोग हैं कि सत-, सत्तर प्रतिशत व्यापार दुनिया का हमारे हाथ में था। हम वही लोग हैं जिन्होंने दुनिया पर कब्जा किया था बिना, बिना हथियार के, ज्ञान से, तंत्रज्ञान से और विज्ञान से हमने ये कब्जा किया था। और इन तीनों चीज़ों के लिए चाहिए सवाल पूछने की शिक्षा।